स्वागत है आप सभी का नई कहानी में। मेरा नाम रश्मि है। मैं जिस कंपनी में काम किया करती थी वहाँ का मालिक बहुत अच्छा था। आसपास के सारे लोग उसकी तारीफ़ किया करते थे। यहाँ तक कि पूरी कंपनी में उसकी तारीफ़ के चर्चे थे। मुझे भी अपने शहर में कहीं पर भी नौकरी नहीं मिल रही थी। बड़ी मुश्किल से मुझे इस इंसान ने नौकरी दी थी, जो इस बड़ी सी कंपनी का मालिक था। मैंने इस कंपनी के मालिक की तारीफ़ तो बहुत सुनी थी, लेकिन जब मुझे हर जगह नौकरी से रिजेक्ट कर दिया गया और मैं बड़ी उम्मीद के साथ इस कंपनी के मालिक के पास पहुँची तो उन्होंने मुझे मेरी काबिलियत देखकर मुझे नौकरी पर रख लिया था। मैं कोई ज़्यादा खूबसूरत तो नहीं थी, एक मामूली सी शक्ल वाली लड़की थी, मगर मेरी क्वालिफ़िकेशन बहुत थी और मैं इंटेलिजेंट भी थी। जब मैं बड़ी उम्मीद के साथ नौकरी करने के लिए गई तो वहाँ पर मेरे सामने अपने बॉस की एक ऐसी घिनौनी हकीकत मेरे सामने आई, जिसे देखकर मेरे होश उड़ गए थे, क्योंकि वो आदमी जैसा दिखता था वैसा बिल्कुल भी नहीं था। क्योंकि ऑफिस में ही काम करने वाली एक सफाई कर्मचारी की बेटी ने मुझे उसकी एक ऐसी हकीकत के बारे में बताया था जिसे सुनकर मेरे होश उड़ गए थे। कभी कभी कुछ लोग जैसे होते हैं वैसे दिखते नहीं हैं। हम भगवान के बनाई गई हर अजीबो गरीब चीज़ को देखते हैं, मगर ये भूल जाते हैं कि सबसे ज़्यादा अजीब तो इंसान ही होता है। आखिर गिरगिट की तरह रंग बदलने वाले भी तो इंसान ही होते हैं। गिरगिट तो सिर्फ एक जानवर है, असल रूप तो इंसान बदलता है, जो दुनिया के सामने तो कुछ और, अपने अकेली दुनिया में कुछ और होता है। ये बात मुझे इस कंपनी में आने के बाद पता चली थी। दरअसल मैं बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी थी। मेरे पिताजी जब ज़िंदा थे तो उन्होंने मुझे बहुत पढ़ाया था, क्योंकि मैं उनकी सबसे बड़ी बेटी थी, बहुत समझदार थी। मेरे पिताजी बचपन से ही यही कहा करते थे कि मेरे सारे बच्चों में सबसे समझदार मेरी बड़ी बेटी है। जब मेरे पिताजी इस दुनिया में थे तो हमारी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजर रही थी, क्योंकि उन्होंने अपनी मेहनत से हम लोगों को कभी किसी तरह की कोई कमी महसूस ही नहीं होने दी थी। लेकिन जिस दिन से उनकी मौत हुई थी, हमारे घर पर तो जैसे एक अजीब से हालात सवार हो गए थे। ना घर में खाने को कुछ था और ना ही घर में कोई खुशी थी। खुशी तो जैसे हमारे घर से कहीं छू हो गई थी। पिताजी के मरने के बाद मेरी माँ भी हमेशा बीमार रहने लगी थी। मैं बहुत संस्कारी फैमिली से बिलोंग करती थी। हमारे यहाँ लड़कियों को नौकरी करने की परमिशन नहीं दी जाती थी और ना ही उनको ज़्यादा पढ़ाया जाता था। उनको अच्छे संस्कार भले ही दिए जाते थे, मगर ये सारे संस्कार उन्हें उनके ससुराल जाने के लिए सिखाए जाते थे। मेरी माँ ने हमारी बहुत अच्छी परवरिश की थी। हमें हमेशा सीधी राह पर चलना सिखाया था, सच बोलना सिखाया था, लोगों की मदद करना सिखाया था। मगर आज हालात ऐसे हो गए थे कि ना सच बोलना हमारे काम आ रहा था, ना सीधी राह पर चलना और ना ही किसी की मदद करना, बल्कि हमें तो खुद ही किसी की मदद की ज़रूरत थी। मेरा कोई भी भाई नहीं था, बल्कि मुझसे मेरी दो छोटी बहनें थीं। वो दोनों स्कूल में पढ़ रही थी।
एक बहन हाई स्कूल में थी और एक बहन पाँचवीं क्लास में थी, जबकि मेरी एजुकेशन कंप्लीट हो चुकी थी। मैं भी आगे और पढ़ना चाहती थी, मगर घर के हालात देखते हुए मेरी दोबारा पढ़ने की हिम्मत ही नहीं हुई, क्योंकि पढ़ाई भी आज के ज़माने में पैसे से ही की जाती है। इस दुनिया में फ्री में तो कोई किसी को एडवाइस भी नहीं देता, तो फिर कोई हमारी मदद करने के लिए कैसे तैयार हो जाता। पिताजी के मरने के बाद मेरी माँ बीमार रहने लगी थी। उनकी दवाइयों का खर्चा भी था। हमारे पास आमदनी का दूसरा कोई रास्ता नहीं था, क्योंकि पिताजी अकेले ऐसे इंसान थे जो किसी बड़े मालिक के यहाँ मुंशी की नौकरी किया करते थे। ईमानदारी से पैसा कमाते थे, इसलिए भगवान ने उनकी कमाई में इतनी बरकत दी थी कि उनके अकेली कमाई में ही हमारे घर के सारे खर्चे आसानी से हो रहे थे। न किसी का कर्ज था और ना ही हमें किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत पड़ती थी, क्योंकि ईमानदारी से कमाने वाले इंसान का साथ तो भगवान भी देता है। लेकिन जिस दिन से मेरे पिताजी की मौत हुई थी, हमारे घर में खाने के लाले पड़ने लगे थे। हम एक रुपए के लिए तरसने लगे थे। हमारे पास जितने भी जुड़े हुए पैसे थे वो सब भी ख़त्म हो चुके थे, क्योंकि जुड़े हुए पैसों के साथ सारी ज़िंदगी नहीं गुजारी जा सकती, सिर्फ कुछ दिन ही कट जाते हैं। मैंने फ़ैसला कर लिया था कि मैं कहीं नौकरी करूँगी, लेकिन मेरी माँ मुझे नौकरी पर भेजने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी। उनका कहना था कि हमारे ख़ानदान की लड़कियाँ नौकरी नहीं करती और हमने तुम्हें इतना पढ़ाया लिखाया है तो नौकरी करने के लिए नहीं, बल्कि तुम्हारी किसी अच्छे परिवार में शादी करने के लिए, ताकि तुम्हें भी तुम जैसा ही पढ़ा लिखा पति मिल सके जिसकी नौकरी अच्छी हो और तुम्हें सारी ज़िंदगी खुश रखे। मैंने अपनी माँ से कहा कि अब हमारी मजबूरी है, आपने जितने भी संस्कार हमें सिखाए हैं उन सारे संस्कारों से पेट नहीं भरता। देखिए माँ, आप कितनी बीमार हो रही हैं और बहनों की हालत देखिए, दोनों की पढ़ाई भी रुक गई है। उनकी जब तक फीस नहीं जमा होगी वह स्कूल नहीं जाएंगी, और तो और घर में भी खाने के लिए कुछ नहीं है। मेरी माँ मेरी नौकरी से बहुत ज़्यादा परेशान थी, मगर क्या कर सकते थे। हार कर उन्हें भी मुझे नौकरी पर जाने के लिए परमिशन देनी पड़ गई। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि मैं नौकरी के लिए जगह जगह धक्के खा रही थी, मगर मुझे कहीं पर भी नौकरी नहीं मिल रही थी। मैं बहुत परेशान थी। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। कभी-कभी मन करता था कि अपनी ही जान ले लूं, क्योंकि मैं अपने घर की बड़ी हूँ। घर की सारी जिम्मेदारी मुझ पर थी। मेरी दो छोटी बहनें थीं। अब मेरी बूढ़ी माँ तो लोगों के घरों में काम करने नहीं जा सकती थी। जो करना था वो मुझे ही करना था, जैसे भी करना था। मगर मैं क्या करती, नौकरी थी कि मिलने का नाम ही नहीं ले रही थी। ऐसा इसलिए था क्योंकि मैं किसी अच्छी जगह पर ही नौकरी करना चाहती थी, जहाँ पर मुझे पूरी सिक्योरिटी भी मिल सके और मैं आराम से नौकरी कर सकूँ और जहाँ पर मुझे सैलरी भी ज़्यादा मिले। ऐसी जगह पर मुझे नौकरी नहीं मिल रही थी और ऐसी छोटी मोटी जगह पर मैं नौकरी नहीं करना चाहती थी जहाँ पर काम करने से लोग मुझ पर और मेरी फैमिली पर उंगली उठाएं। अब मैं नौकरी ढूंढ ढूंढ कर थक गई थी।
जब खाली पेट होता है तो इंसान भूख से बिलखता है और सोचता है कि बस कुछ भी करके उसे खाना मिल जाए। यही हाल मेरा भी था, क्योंकि मैं तो भूखी रह सकती थी, मगर अपने परिवार को भूखा नहीं देख सकती थी। भूख की वजह से मेरी दोनों बहनें दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही थी और मेरी माँ की तबीयत भी बिगड़ रही थी। अब मैंने हार कर जनरल स्टोर में सेल्स गर्ल की नौकरी करनी शुरू कर दी थी। मैं पब्लिक प्लेस जैसी जगह पर कोई काम नहीं करना चाहती थी। ऐसी नौकरी तो मुझे न जाने कितनी मिल जानी थी। ये नौकरी मैं बहुत मजबूरी में कर रही थी। मुझे सेल्स गर्ल की नौकरी करते हुए काफ़ी दिन गुजर गए थे। घर में थोड़े बहुत पैसे आ जाते थे जिनसे हमारा गुजारा हो रहा था। एक दिन मुझे मेरे फ्रेंड ने कॉल करके मुझे कंपनी के बारे में बताया। उसने मुझसे कहा कि तुम वहाँ पर जॉब कर सकती हो। मैंने उसे बता दिया कि मैंने जॉब की बहुत तलाश की, मगर मुझे जॉब कहीं नहीं मिल रही थी, इसलिए अब मैं सेल्स गर्ल की नौकरी पर लग गई हूँ। मैं अब अपने आप को और ज़्यादा परेशान नहीं करना चाहती, क्योंकि मैं समझ गई हूँ कि इस दुनिया में गरीब इंसान का कोई नहीं है। मगर मेरी फ्रेंड बड़े यकीन और भरोसे के साथ कह रही थी कि वहाँ पर मुझे नौकरी ज़रूर मिल जाएगी। मैंने उसे समझाने की कोशिश की कि मैंने कई जगह पर नौकरी के लिए ट्राई कर लिया है, जब मुझे वहाँ नौकरी नहीं मिली तो ये कैसी कंपनी है कि मुझे यहाँ पर आसानी से नौकरी मिल जाएगी। मेरी फ्रेंड ने मुझे बताया कि वहाँ के जो बॉस हैं वो एक बहुत अच्छे इंसान हैं और तुम्हें वो तुम्हारी काबिलियत देखकर नौकरी देंगे। मेरी फ्रेंड कहने लगी, तुम चाहो तो वहाँ पर एक बार ट्राई कर सकती हो। उसकी बात को मद्देनज़र रखते हुए मैंने ट्राई करने के बारे में सोच लिया था। मैंने सोचा कि एक बार ट्राई करने में क्या जाता है, एक दिन के लिए स्टोर से छुट्टी ले लेती हूँ। अगर नौकरी मिल गई तो हमेशा हमेशा के लिए मैं जनरल स्टोर से आज़ाद हो जाऊँगी और नहीं मिली तो फिर वापस जनरल स्टोर पर ही जो नौकरी कर रही हूँ वही करती रहूँगी, क्योंकि मैं सेल्स गर्ल वाली नौकरी को भी नहीं छोड़ सकती थी जब तक मुझे दूसरी कोई अच्छी नौकरी नहीं मिल जाती, वरना तो मेरे घर का जो थोड़ा बहुत गुजारा हो रहा था वो भी नहीं होता। अगले ही दिन मैंने जनरल स्टोर से छुट्टी ली और मैं अपनी फ्रेंड के बताए गए एड्रेस के मुताबिक उस कंपनी में अपना इंटरव्यू देने के लिए चली गई। मैं वहाँ पहुँची तो देखा कि ये तो एक बहुत बड़ी कंपनी थी। इस कंपनी के बॉस का नाम शहर के मशहूर बिजनेसमैन लोगों की लिस्ट में आता था। मुझे पूरी उम्मीद थी कि मुझे यहाँ पर नौकरी नहीं मिलेगी, मगर मैं अपना लक आजमाने के लिए यहाँ पर आई थी। मैं जैसे ही ऑफिस के अंदर गई तो मुझे बाहर ही इंतज़ार करने के लिए कहा गया और कहा गया कि जब थोड़ी देर में बॉस आ जाएंगे तो इंटरव्यू शुरू होगा। वहाँ पर पहले से ही काफ़ी लड़के और लड़कियाँ नौकरी के लिए आए हुए थे। उन सब को देखकर मैं बहुत नर्वस फील कर रही थी, क्योंकि उन सब ने मॉडर्न कपड़े पहने हुए थे। मैं एक मामूली से शक्ल की लड़की थी और मैंने मामूली से ही कपड़े पहने हुए थे।
आधे घंटे के बाद जब बॉस आए तो इंटरव्यू शुरू हो चुका था। जल्दी जल्दी सब लोगों का इंटरव्यू हुआ और फिर मेरा भी नंबर आ गया था। मैं जैसे ही ऑफिस के अंदर गई तो सामने की कुर्सी पर लगभग पैंतीस साल का एक आदमी बैठा हुआ था, जो कि बहुत ज़्यादा स्मार्ट था। मैंने उनको अपने सारे डॉक्यूमेंट्स दिखा दिए थे। काफ़ी देर तक उन्होंने मेरे डॉक्यूमेंट्स पढ़े, फिर गौर से मुझे देखा और कहने लगे कि तुम काबिल और समझदार लड़की लगती हो, तभी तो आजकल के मॉडर्न लड़कियों जैसी बनकर यहाँ पर नहीं आई हो। मैंने उनसे कहा कि जी सर, मैं आपके पास बहुत उम्मीद से आई हूँ, क्योंकि मैं कई जगह नौकरी के लिए ट्राई कर चुकी हूँ, मगर मुझे कहीं पर भी नौकरी नहीं मिली। मेरी फ्रेंड ने आपके बारे में बताया है, अगर आप मुझे नौकरी दे देंगे तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। वो मेरी बात सुनकर मुस्कुराने लगे और कहने लगा, अच्छा ठीक है, तुम्हारी नौकरी पक्की हो गई है, कल से तुम ऑफिस ज्वाइन कर लेना, बाकी की सारी डिटेल तुम्हारे मोबाइल नंबर के टेक्स्ट मैसेज से मिल जाएगी। मैं उनकी बात से बहुत खुश हुई थी। मेरी फ्रेंड ने सही कहा था कि कंपनी में काबिलियत देखकर नौकरी दी जाती है, ना कि इंसान का चेहरा और उसका हुलिया देखकर। बड़ी मुश्किल से मुझे नौकरी मिली थी, मगर फ़िलहाल मिल गई थी और एक अच्छी जगह पर मिली थी। अब मैंने फ़ैसला कर लिया था कि मैं अब उस जनरल स्टोर वाली नौकरी पर नहीं जाऊंगी और इसी जॉब को ज्वाइन करूंगी। मैं जब घर आई तो मैंने ये खबर अपनी फैमिली को सुनाई। मेरी माँ और बहनें ये खबर सुनकर बहुत खुश हो गई थी, जबकि मैं खुद भी बहुत खुश थी, क्योंकि मैं ऐसी ही नौकरी डिज़र्व करती थी। इतना पढ़ने लिखने के बावजूद भी अगर सेल्स गर्ल जैसी नौकरी मिले तो इतना पढ़ना ही बेकार है। आज मुझे लग रहा था कि मेरी सालों की मेहनत रंग ले आई है। जनरल स्टोर पर तो मुझे आठ हज़ार रुपये मिल रहे थे और उस पर मैं अगर ओवर टाइम कर लिया करती थी तो मेरे कुल मिलाकर दस हज़ार महीने के बैठ जाते थे। लेकिन इस कंपनी में नौकरी करने के बाद लगभग मुझे पचास साठ हज़ार रुपये की सैलरी मिली थी और इतनी ही सैलरी मेरे घर की ज़रूरत को ढंग से पूरा कर सकती थी। अगले दिन जब मैं अपनी जॉब के लिए ऑफिस में पहुंची तो वहां के लोगों से मैंने बॉस के बारे में बहुत तारीफ़ सुनी थी। मुझे लगा कि बॉस सच में बहुत अच्छा इंसान है और वो सच में ही अच्छा इंसान था, क्योंकि उसने मेरी काबिलियत की बुनियाद पर मुझे नौकरी दे दी थी। मेरी मुलाकात इस कंपनी में काम करने वाले कुछ लोगों से हुई थी। कुछ ऐसी लड़कियां थीं जो मेरी ही उम्र की थी और यहाँ पर जॉब कर रही थी। मुझे उन लड़कियों ने पहले ही दिन काफ़ी डरा दिया था। वो कह रही थी कि तुम यहाँ नौकरी करने तो आ गई हो, लेकिन तुम्हारी भलाई इसी में होगी, तुम अगर अपने काम से काम रखोगी तभी तुम्हारा फ़ायदा होगा, वरना तुम बहुत जल्दी इस ऑफिस से निकाल दी जाओगी। लड़कियों की बात सुनकर मुझे घबराहट हुई थी कि आखिर वो क्या कहना चाह रही थी। उन्होंने मुझे ठीक से कोई बात नहीं बताई और मुझे इस बात को समझना भी नहीं था। वैसे भी मैं उन लड़कियों में से थी जो अपने काम से काम ही रखती थी। मुझे ज़्यादा किसी से यारी दोस्ती करनी भी पसंद नहीं थी और ना ही किसी के साथ ज़्यादा हंसी मजाक करके अपना टाइम बर्बाद करना। कुछ दिन तो मेरे इस कंपनी में नौकरी करते हुए बहुत अच्छे गुजर गए थे, लेकिन कुछ दिनों बाद मैंने यहाँ पर देखा कि यहाँ कुछ अजीबो-गरीब हो रहा था। ऑफिस में ही एक लड़का मैनेजर की नौकरी किया करता था, उसका नाम प्रताप था। प्रताप ने मुझे सारे ऑफिस का काम अच्छे से समझा दिया था और ऑफिस के लोगों से मेरी मुलाकात भी करवा दी थी। सर ने प्रताप से कहा था कि तुम्हें रश्मि का स्पेशल ख्याल रखना है, क्योंकि सर को मैं अच्छी तरह से बता चुकी थी कि मेरी फैमिली के हालात कैसे हैं। उन्होंने कहा था कि तुम निराश मत हो, यहाँ पर तुम्हें किसी तरह की कोई परेशानी नहीं होगी। बातों ही बातों में प्रताप मेरा अच्छा दोस्त बन गया था, इसलिए नहीं क्योंकि वो मेरे साथ बातचीत करता था, बल्कि इसलिए क्योंकि वो मेरी बहुत हेल्प करता था। इस ऑफिस में जितनी भी लड़कियां थीं उनसे सिर्फ मैं थोड़ी बहुत बातचीत करती थी, मगर प्रताप एक ऐसा इंसान था जिसने मेरी हर काम में मदद की थी। मेरी अगर कुछ समझ नहीं आता तो प्रताप मेरी फ़ौरन हेल्प कर देता था। वो यहाँ का मैनेजर था, उससे दोस्ती करना मेरे लिए फ़ायदे का सौदा साबित हुई थी। ऑफिस में सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था। मुझे यहाँ पर नौकरी करते हुए एक महीना गुजर गया था, मगर एक दिन मैंने देखा कि ऑफिस से ही एक सफाई कर्मचारी की बेटी ने अपने पिता की जगह नौकरी पर आना शुरू कर दिया था। वो लड़की बहुत कम उम्र की थी, उसकी उम्र लगभग सोलह साल होगी, मगर वो इस उम्र में पढ़ने लिखने के बजाय यहाँ पर काम करने क्यों आ रही थी। एक दिन जब वो मेरे कैबिन की सफाई करने के लिए आई तो मैंने उसको रोक लिया था और उससे पूछा कि आखिर अंकल जी कहाँ हैं? तुम्हारे पिता यहाँ पर सफाई कर्मचारी का काम किया करते थे, अब तुमने अपने पिता की जगह आना क्यों शुरू कर दिया है? तो वो लड़की कहने लगी कि मैडम जी, मेरे पिताजी की तबीयत ठीक नहीं है, वो काफ़ी दिनों से बीमार हैं, घर में खाने पीने के लिए कुछ भी नहीं था, पैसों की बहुत ज़रूरत पड़ रही थी। अब इस तरह से खाली बैठकर तो पैसे नहीं कमाए जाते, इसलिए मैंने फैसला किया कि मैं अपने पिता की जगह यहाँ पर साफ़ सफाई का काम कर लिया करूँगी। मैंने कहा, मगर तुम काम करने के लिए अभी बहुत छोटी हो, तुम्हें पढ़ाई करनी चाहिए। तो वो मेरी बात पर मुस्कुराई और कहने लगी, मैडम जी आप कैसी बातें कर रही हो, गरीबों के पास तो खाने के लिए पैसे नहीं होते और आप पढ़ाई की बात कर रही हो। ये बात कहकर उसने अपना काम शुरू कर दिया, मगर मैं क्या कर सकती थी। वो मेरे कैबिन की सफाई लगाने के बाद वहाँ से चली गई थी। एक तरह से उस लड़की ने बिल्कुल ठीक कहा था, जैसे मैं मजबूरी में सेल्स गर्ल का काम कर रही थी, मैं भी तो गरीब थी, मुझे भी कहीं पर नौकरी नहीं मिल रही थी। ऐसे ही इस बेचारी की भी कंडीशन हो सकती है। उसके बारे में ये सब सोचकर मैंने उसे इग्नोर कर दिया था। उस लड़की का नाम गोरी था और गोरी हर रोज़ अपने पिता की जगह आकर काम किया करती थी। आज मैं जल्दी ही ऑफिस आ गई थी। मेरा कैबिन सेकंड फ्लोर पर बना हुआ था। मैं जैसे ही अपने फ्लोर की तरफ आई तो मैंने देखा कि गोरी अपनी आंखों में आंसू लिए सफाई कर रही थी। मैंने रुककर दोबारा उसके चेहरे को देखने की कोशिश की कि कहीं ये मेरी आंखों का वहम तो नहीं है, मगर मैंने नोटिस किया कि गोरी सच में अपनी आंखों से आंसू साफ कर रही थी। गोरी को रोते हुए देखकर मैं परेशान हो गई थी। मैंने उसका हाथ पकड़कर पहले उसे बिठाया और उसे तसल्ली दी, उसे पानी पीने के लिए दिया और फिर उससे पूछा कि आखिर तुम क्यों रो रही हो?
क्या कोई परेशानी है? तो वो मेरे तसल्ली देने पर और ज़्यादा फूट फूट कर रोने लगी, मगर कुछ भी बताने के लिए तैयार नहीं थी। गौरी ने कहा, मैडम जी, आप अपने काम में लग जाओ। अगर किसी ने आपको मुझसे बातचीत करते हुए देख लिया तो आपकी नौकरी खतरे में पड़ सकती है। मैंने उसे कहा कि ये तुम कैसी बातें कर रही हो, भला तुम्हारे और मेरे बातचीत करने में मेरी नौकरी को खतरा कैसे हो सकता है? और तुम जानती हो कि मैं तुमसे पहले भी कई बार बातचीत कर चुकी हूँ। गौरी कहने लगी, मैडम जी, लेकिन पहले की बात और थी और आज की बात और है। मैंने गौरी से कहा, गौरी तुम पागल हो गई हो क्या? ऐसी बातें मत करो। मुझे बताओ कि तुम परेशान क्यों हो और तुम क्यों रो रही हो? क्या अंकल की तबीयत ज़्यादा ही ख़राब है या फिर तुम्हें पैसों की ज़रूरत है? मुझे लगा था शायद उसके पिता की तबीयत ख़राब ज़्यादा हो गई है, तभी तो वो इतना रो रही है, मगर वो इस बात से इनकार कर रही थी। मेरे ज़्यादा पूछने पर वो मुझे अपनी परेशानी बताने के लिए तैयार हो गई थी। वो मुझे अपनी बात बताने ही वाली थी कि ऊपर मैनेजर प्रताप आ गया। प्रताप को आता हुआ देखकर गौरी अचानक से घबरा गई और चेयर से उठकर खड़ी हो गई। कहने लगी, मैडम जी आप अपना काम करो और मुझे मेरा काम करने दो। ये कहकर वो मेरे पास से चली गई। मैं गौरी को आवाज़ देती रही कि आखिर क्या परेशानी है, तुम मुझे अपनी बात तो बता कर जाओ, मगर उसने मेरी एक ना सुनी। प्रताप मुझे देख चुका था कि मैं गौरी से बातचीत कर रही थी और उसे रोकने की कोशिश कर रही थी। प्रताप ने मुझसे कहा कि रश्मि, तुम अपने काम पर ध्यान दो और तुम्हें यहाँ पर लोगों से बातचीत करने के लिए नहीं रखा गया है। देखो, तुम इस मामले से दूर रहो। मैं प्रताप की बात कुछ समझी नहीं थी कि वो किस मामले से दूर रहने की बात कर रहा था। मैंने प्रताप को गौरी के बारे में बताया कि आज वो बहुत ज़्यादा परेशान है और जब मैं यहाँ आई तो वो रो रही थी। प्रताप कहने लगा कि कोई बात नहीं रश्मि, बस तुम अपने काम से काम रखो, तुम्हें दूसरों के मामलात में ज़्यादा दखल अंदाजी करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर तुम्हें नौकरी मिली है, तुम बहुत भाग्यशाली लड़की हो, मगर तुम कोई ऐसा काम मत करो जिसकी वजह से तुम्हारी नौकरी खतरे में पड़ जाए। प्रताप मुझे ये सब बताकर वहाँ से जा चुका था। पता नहीं किसी से बात करने पर, किसी से किसी की प्रॉब्लम पूछने पर मेरी नौकरी को भला खतरा कैसे हो सकता था। ना गौरी और ना ही प्रताप, इन दोनों में से किसी की भी बात मेरी कुछ समझ नहीं आई थी। मैं अपने काम में बिजी हो गई थी, मगर आज मैंने सारा दिन नोटिस किया था कि गौरी बहुत ज़्यादा परेशान है, खामोश खामोश सी है, किसी से बात भी नहीं कर रही। आज मेरे कैबिन में काम थोड़ा ज़्यादा था, इसलिए मैंने सोचा था कि आज मैं सारी फाइल्स निपटाने के बाद ऑफिस जाऊंगी। वैसे तो ऑफिस की ड्यूटी पाँच बजे ही ऑफ हो जाती है, लेकिन आज मैंने सोचा था कि मैं अपना सारा काम निपटा लूँगी, इसलिए मुझे लगभग शाम के छः या सात बज जाने थे। मुझे इस बात से कोई प्रॉब्लम नहीं थी, क्योंकि मेरी मम्मी को आज मैं बता कर आई थी कि मुझे घर आने में देरी भी हो सकती है। जब शाम के पाँच बजे तो ऑफिस के सारे लोग जा चुके थे। कुछ सफाई कर्मचारियों और स्टाफ के दो तीन लोग ही ऑफिस में बचे थे। सफाई कर्मचारी तो सारी सफाई करने के बाद ही जाते थे, जिनमें से गौरी भी थी।
आज प्रताप भी अपने घर नहीं गया था। प्रताप मेरे कैबिन में आया और मुझसे पूछने लगा, मिस रश्मि, आप अपने घर नहीं गई? मैंने कहा कि नहीं, वो मेरे पास काम थोड़ा ज़्यादा था तो मैंने सोचा कि आज मैं अपना सारा काम निपटाने के बाद घर जाऊंगी। तो वो कहने लगा कि ये अच्छी बात है, आप बहुत मेहनत और लगन के साथ काम कर रही हो, सर को आपका काम बहुत पसंद आ रहा है। प्रताप मेरे ही कैबिन में मुझसे बातचीत करने के लिए मेरे पास बैठ गया था। आज प्रताप के बातचीत करने का एक अलग ही अंदाज़ था। वैसे तो मन ही मन मैं भी उसको पसंद करने लगी थी। मुझे उससे बातचीत करना, उसको देखना बहुत अच्छा लगता था, क्योंकि वो एक ईमानदार इंसान था और बहुत अच्छा था, हमेशा मेरी मदद किया करता था। मेरा उस पर दिल आने लगा था। आज बातों ही बातों में प्रताप ने मुझसे अपने दिल का हाल बयां कर दिया था और मैं शर्मा गई थी, मगर मैंने उसे कोई जवाब नहीं दिया था। उसने मुझसे कहा था कि वो मेरे लिए बहुत सीरियस है और मेरे जवाब का इंतज़ार करेगा। ये कहकर वो मेरे कैबिन से चला गया था। शाम के सात बजे मैं अपने काम से फ्री हुई थी। जैसे ही लिफ्ट से उतरकर बेसमेंट की तरफ आई थी तो ये देखकर हैरान रह गई थी कि बॉस भी अपने घर जा रहे थे और उनकी गाड़ी में प्रताप के साथ साथ गौरी भी उनके साथ जा रही थी। प्रताप का तो समझ आता है कि वो बॉस का मैनेजर है, मगर गौरी को ये लोग अपने साथ कहाँ और क्यों लेकर जा रहे थे। मुझे लगा कि हो सकता है गौरी को बॉस के घर पर काम करना हो, इसलिए वो अपने साथ अपने घर ले जा रहे हों। मैं इस बात को इग्नोर करते हुए अपने घर जाने के लिए निकल गई थी। अगले दिन मैंने देखा कि गौरी बहुत खामोश खामोश सी थी। मैंने ऑफिस आते ही गौरी से पूछा था, आज तुम ठीक हो? आज तो कोई परेशानी नहीं है। वो मेरे सवाल पर अचानक घबरा गई थी और इधर उधर देखने लगी कि कहीं हमें कोई देख तो नहीं रहा। गौरी ने मुझे कोई जवाब नहीं दिया और वो वहाँ से चली गई थी। गौरी इन दिनों बहुत ज़्यादा अजीब अजीब हरकतें करने लगी थी। वो पहले मुझसे थोड़ी बहुत बातचीत कर लेती थी, मगर उसने मुझसे क्या किसी से भी बात करना बंद कर दिया था। वो ऑफिस में किसी से कोई बात नहीं करती थी और सिर्फ सर झुकाकर काम करती रहती थी। लेकिन मैंने नोटिस किया था कि गौरी प्रताप को देखकर बहुत घबरा जाती थी। प्रताप के आ जाने से उसके चेहरे पर अचानक पसीना आने लगता था। वो ऐसा क्यों करती थी, ये बात मेरी कभी समझ नहीं आई थी। प्रताप और मेरी एक दूसरे के साथ फ़ोन पर धीरे धीरे बातचीत शुरू हो गई थी। प्रताप मुझसे मेरा जवाब मांग रहा था तो मैंने उसको हाँ में जवाब दिया था। मेरा मतलब था कि मैं भी उससे प्यार करती हूँ और उसके लिए सीरियस हूँ। मेरी बात पर प्रताप बहुत खुश हो गया था। प्रताप एक अच्छी फैमिली से बिलोंग करता था और फिर हमारी ही कंपनी में मैनेजर की नौकरी करता था, तो उसकी सैलरी बहुत ज़्यादा थी। मुझे यकीन था कि मेरी शादी प्रताप से आसानी से हो जाएगी। कई दिन इसी तरह से गुजर गए थे। गौरी की कंडीशन अभी भी वैसी की वैसी ही थी। वो हमेशा डरी सहमी सी रहती थी और दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही थी।
आज फिर मेरे पास बहुत काम था, इसलिए मैंने सोचा था कि मैं आज भी घर लेट ही जाऊंगी। आज मुझे अपने काम से फ्री होते होते साढ़े छः बज गए थे। मैं जैसे ही ग्राउंड फ्लोर की तरफ गई तो प्रताप गौरी का हाथ पकड़कर उसे कहीं लेकर जा रहा था। आज प्रताप को नहीं पता था कि मैं ऑफिस में ही हूँ, क्योंकि वो कहीं पर गया हुआ था और आज मेरी उससे ज़्यादा बात भी नहीं हुई थी। पता नहीं वो ऑफिस में किस टाइम आया था। बॉस तो गाड़ी में बैठ चुके थे, मगर प्रताप भी गौरी का हाथ पकड़कर उसे लेकर जा रहा था। मैंने दूर से ही प्रताप को आवाज़ लगाई तो वो मेरी आवाज़ सुनकर रुक गया था। मैंने जब गौरी के चेहरे की तरफ देखा तो उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। उसकी आंखों में आंसू देखकर मुझे कुछ गड़बड़ का एहसास हुआ था। मैंने प्रताप से कहा कि तुम गौरी को कहाँ लेकर जा रहे हो? तो प्रताप कहने लगा कि कहीं नहीं, और तुम अभी तक घर नहीं गई हो? मैं बोली कि हाँ, बस जा ही रही हूँ, लेकिन गौरी क्यों रो रही है? मैंने गौरी की तरफ देखते हुए कहा कि गौरी, क्या हुआ है तुम्हें? प्रताप की नज़र बार बार कार की तरफ थी, क्योंकि कार के अंदर बॉस बैठे हुए थे। प्रताप ने जल्दी से गौरी का हाथ पकड़ा और कहने लगा कि रश्मि, तुम घर जाओ, मैं तुमसे बाद में बात करूँगा। मैंने झट से गौरी का हाथ पकड़ लिया और कहा कि तुम पहले मुझे ये बताओ कि तुम गौरी को कहाँ लेकर जा रहे हो। मैंने कुछ दिन पहले भी देखा था कि तुम गौरी का हाथ पकड़कर उसे बॉस के साथ कहीं लेकर जा रहे थे, और गौरी रो क्यों रही है? अगर ये बॉस के साथ जा रही है तो इसकी कंडीशन ऐसी क्यों हो रही है? प्रताप कहने लगा कि रश्मि, तुम अपने काम से काम रखो, मैंने तुमसे कहा था ना कि मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ, अभी हमें जाने दो। गौरी मुझे तरस भरी नज़रों से देख रही थी। प्रताप गौरी का हाथ पकड़कर उसे आगे लेकर बढ़ चुका था। गौरी ने मुझे पलट कर देखा और वो रोते हुए इशारे से कहने लगी कि मैडम जी, मुझे बचा लो। मैं भागती हुई गाड़ी की तरफ गई। इतनी देर में वो दोनों गाड़ी के अंदर बैठ गए और गाड़ी आगे चल पड़ी थी। मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी। मुझे गौरी की फ़िक्र हो रही थी कि आखिर गौरी इतनी ज़्यादा डरी हुई और रोई रोई क्यों थी। मैं गहरी सोच में जा चुकी थी। मेरी माँ और बहनों ने जब मुझे इतना परेशान देखा तो वो लोग भी मुझसे सवाल करने लगी कि आज तुम्हें क्या हो गया है, आज तुम इतनी खामोश खामोश सी क्यों हो, ऐसा लग रहा है कि तुम कहीं खोई हुई हो। मैंने अपने घर पर ऑफिस के बारे में कुछ भी नहीं बताया था, बस कह दिया था कि बस मुझे काम का थोड़ा स्ट्रेस है। रात को भी मुझे इसी बेचैनी में नींद नहीं आ रही थी, क्योंकि मेरी आंखों के सामने बार बार गौरी का रोता हुआ चेहरा नज़र आ रहा था। मैंने प्रताप की कॉल का इंतज़ार रात के दो बजे तक किया, मगर प्रताप ने मुझे कॉल नहीं की थी। फिर हार कर मैंने खुद ही प्रताप का नंबर ट्राई किया था, उसका नंबर स्विच ऑफ जा रहा था। अगले दिन जब मैं ऑफिस गई तो मैंने फ़ैसला कर लिया था कि आज मैं गौरी से बात करके ही रहूँगी। गौरी दूसरे नंबर पर मेरे कैबिन की सफाई करने आई थी।
आज मुझे उसका अपने कैबिन में सफाई करने आने का इंतज़ार था। मैं जल्दी ऑफिस चली गई थी ताकि बॉस के और प्रताप के आने से पहले ही गौरी से बात कर सकूं। जब गौरी आई तो वो बहुत ज़्यादा डरी हुई थी और मुझसे बचने की कोशिश कर रही थी। मैंने गौरी से कहा कि आज तुम्हें मुझे पूरी बात बतानी ही पड़ेगी, आखिर तुम क्यों परेशान हो? देखो, मैं कोई बुरी इंसान नहीं हूँ, मैं भी तुम्हारी तरह एक लड़की हूँ। अगर तुम परेशान हो तो शायद मैं तुम्हारी परेशानी का हल निकाल सकती हूँ। गौरी झट से मेरे गले लग गई और फूट फूट कर रोने लगी। कहने लगी, मैडम जी, मेरे साथ बहुत गलत हो रहा है, मेरी इज्जत के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है और मेरी इज्जत के साथ खेलने वाला इंसान कोई और नहीं बल्कि इस ऑफिस का। ये कहकर गौरी खामोश हो गई थी, लेकिन उसकी खामोशी पर मुझे एक ज़ोरदार झटका लगा था। मेरी आंखों में भी आंसू आ गए थे। मैंने कांपते हुए शब्दों में गौरी से कहा, क्या तुम्हारी इज्जत के साथ खिलवाड़ प्रताप कर रहा है? क्योंकि मैंने कई बार गौरी को प्रताप से डरते हुए भी देखा था और उसका हाथ पकड़कर उसे ले जाते हुए भी देखा था। पहले तो मुझे गौरी की बात पर विश्वास नहीं हो रहा था। मैंने उसे ये भी कहा था कि तुम मुझसे झूठ बोल रही हो, तो वो कहने लगी, मैडम जी, मैं गरीब आदमी की बेटी हूँ, अपने पिता का इलाज करवाने की खातिर यहाँ पर उनकी जगह काम कर रही हूँ और हम गरीबों के पास तो वैसे भी सबसे कीमती चीज़ उसकी इज्जत ही होती है। भला मैं अपनी इज्जत को लेकर आपसे झूठ क्यों कहूँगी और आप गलत समझ रही हो। प्रताप साहब ने मेरे साथ ये सब नहीं किया, बल्कि मेरे साथ तो बड़े साहब ने किया है। गौरी का बड़े साहब से मतलब बॉस से था। मैं उसकी बात सुनकर चौंक गई। मैंने कहा, तुम सच कह रही हो कि बॉस तुम्हारी इज्जत के साथ खेल रहे हैं? आखिर कैसे? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, तुम मुझे डिटेल से बताओ। तो उसने मुझे अपनी बात बतानी शुरू की। उसने मुझे बताया कि मैडम जी, पिछले एक हफ्ते से हर रोज़ बड़े साहब मुझे अपने साथ अपने घर लेकर जाते हैं और वहाँ पर मुझे लाल जोड़ा पहनाकर दुल्हन बनाया जाता है, मेरा मेकअप भी किया जाता है और फिर बड़े साहब मेरे साथ गलत काम करते हैं। मैंने कहा, लेकिन तुम जाती तो प्रताप के साथ हो। तो वो कहने लगी, बड़े साहब का चमचा है प्रताप, वो मुझे यहाँ से अपने साथ लेकर जाता है। उसने कभी मेरे साथ कुछ गलत नहीं किया, लेकिन वो अपने बॉस के साथ मिला हुआ है, उसको सब कुछ पता है। मेरे पिताजी ने बड़े साहब से कर्जा लिया हुआ है। प्रताप मुझे धमकाता है कि अगर मैंने बॉस के साथ रात नहीं गुजारी तो उसे कर्जे के दिए हुए सारे पैसे हमसे चाहिए, मगर हमारे पास तो पैसे ही नहीं हैं, मैं कहाँ से लाकर दूँ उन्हें पैसे। बस वो लोग मुझे कई दिनों से ब्लैकमेल कर रहे हैं और इस तरह मेरी इज्जत के साथ हर रोज़ खिलवाड़ हो रहा है। ये लोग मुझे यहाँ से तब लेकर जाते हैं जब ऑफिस के सारे लोग अपने अपने घरों को वापस चले जाते हैं, ताकि किसी को हम पर शक ना हो।
मैडम जी, मैं बहुत तकलीफ़ से गुजर रही हूँ, मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ कि प्लीज़ मुझे बचा लो। मैंने कहा, तुम इतने दिनों से सब कुछ बर्दाश्त कर रही हो, तुमने सब मुझे पहले क्यों नहीं बताया? तो वो कहने लगी, अगर आपने मेरे लिए स्टैंड लिया तो आप भी बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ सकते हो और आपकी नौकरी भी जा सकती है। आप बड़े साहब को नहीं जानती, वो बहुत अमीर आदमी है, अपने पैसे की ताकत से कुछ भी कर सकता है। गोरी कहने लगी, मुझे तो हर रोज़ बड़े साहब की दुल्हन बनकर उनके कमरे में भेज दिया जाता है, मगर आज मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है। मैडम जी, मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ, प्लीज़ मुझे बचा लो। गोरी की बात सुनकर तो मैं भी परेशान हो गई थी, मगर मुझे घिन महसूस हो रही थी अपने बॉस से, जो इतना घटिया इंसान था। सब लोग उसकी तारीफ़ करते थे, मगर आज जब ये सच्चाई मुझे पता चली तो मुझे उस इंसान से नफ़रत महसूस होने लगी थी कि एक इंसान गरीब लड़की की मजबूरी का फ़ायदा उठाकर उसकी इज्जत के साथ खेल रहा था। और सबसे ज़्यादा गुस्सा तो मुझे प्रताप पर आ रहा था, जो अपने बॉस का साथ दे रहा था। मैंने गोरी को तसल्ली दिलाई थी कि मैं तुम्हारी मदद करूँगी, क्योंकि मेरे पास एक तरीका था। मैं किसी ज़रूरी काम के बहाने से और मेडिकल शॉप से जाकर बेहोशी की दवाई ले आई थी और पानी में मिलाकर गोरी को पिला दी थी। मैं आज घर नहीं गई थी। वैसे तो हर बार मैं अपने काम की वजह से ऑफिस में देर तक रुकती थी, मगर आज मेरे पास काम नहीं था। आज मैं स्पेशली गोरी के लिए रुकी हुई थी। आधे घंटे बाद गोरी बेहोश हो गई। ऑफिस के सारे लोग जा चुके थे। प्रताप और कुछ सफाई कर्मचारियों को लगा कि अचानक गोरी की तबीयत ख़राब हो गई। गोरी को डॉक्टर के पास ले जाया गया था। बॉस ने प्रताप से कहा था कि आज गोरी की तबीयत ठीक नहीं है तो इसे इसके घर भेज दो। इस तरह गोरी की इज्जत आज तो बच गई थी। प्रताप मुझसे बात करने के लिए मेरे कैबिन आया तो मैंने उसे खुद से दूर कर दिया था, क्योंकि मैं उससे बहुत गुस्सा थी। मैं अपने घर आ गई तो उसने मुझे कॉल की। मैंने उसे कॉल करके सब कुछ बता दिया था कि गोरी मुझे सब कुछ बता चुकी है और तुम खुद कितने घटिया इंसान हो, तुम्हारे आगे माँ बहन नहीं है। याद रखो कि तुम्हारी भी दो दो बहनें हैं, तुम्हारी बहनों की इज्जत के साथ भी इस तरह से खिलवाड़ हो सकता है। आज तुम अपने बॉस की वजह से किसी की बेटी की इज्जत के साथ ये सब कुछ करवा रहे हो। कल को तुम्हारी बहनों के साथ भी ऐसा हो सकता है, क्योंकि भगवान इस दुनिया में ही पाप की सज़ा दे देता है। मेरी बात सुनकर प्रताप शर्मिंदा होने लगा था। उसने मुझसे कहा कि रश्मि, मैं तुमसे यही कहूँगा कि तुम इस बात से दूर रहो, तुम्हारी नौकरी खतरे में पड़ सकती है। अगर बॉस को पता चल गया कि तुम हकीकत जान गई हो तो वो तुम्हें नौकरी से निकाल देंगे। मैं प्रताप को बता चुकी थी कि आज मैंने ही गोरी को नशे की दवाई दी थी, जिसकी वजह से वो बेहोश हो गई थी। प्रताप कहने लगा कि रश्मि, आज तुमने उसकी मदद कर ली है, उसको बचा लिया, लेकिन आगे तुम उसकी किस तरह से मदद करोगी?
आगे तुम कुछ नहीं कर सकती। अगर तुमने कुछ भी करने की कोशिश की तो तुम उस नौकरी से हाथ धो बैठोगी और तुम याद करो कि तुम्हें नौकरी कितनी मुश्किल से मिली है। प्रताप कह तो बिल्कुल ठीक रहा था। मैं आखिर गौरी की मदद कब तक कर सकती थी, मगर मैंने प्रताप से कह दिया था कि मैं तुम्हारे साथ अब कोई रिश्ता नहीं रखना चाहती। हम दोनों के बीच जो कुछ भी था उसे भूल जाओ। प्रताप मुझसे माफ़ी मांगने की कोशिश कर रहा था, मुझे कुछ बताना चाहता था, मगर मैंने उसकी बात नहीं सुनी और मैंने कॉल कट कर दी थी और फिर अपना नंबर स्विच ऑफ करके मैं सो गई थी। अगले दिन जब मैं ऑफिस में गई तो प्रताप मेरे कैबिन में आ गया था और मुझसे बात करने की कोशिश करने लगा। मैं उससे कोई बात नहीं करना चाहती थी, लेकिन उसने फिर मुझे ऐसी बात बताई जिसने मेरे होश उड़ा दिए थे। मैंने प्रताप से कहा था कि तुम भी घटिया इंसान हो और तुम्हारा बॉस भी। मैं सिर्फ मजबूरी की वजह से इस ऑफिस में नौकरी कर रही हूँ। अगर मुझे पहले ही तुम्हारे बॉस की हकीकत पता चल जाती तो मैं कभी यहाँ नौकरी करने के लिए नहीं आती, मगर अब क्या कर सकती हूँ। मैं यहाँ से नौकरी छोड़कर जा भी नहीं सकती क्योंकि मुझे कहीं और नौकरी नहीं मिलेगी। प्रताप कहने लगा कि प्लीज़ रश्मि, एक बार मेरी बात तो सुन लो, उसके बाद जो तुम्हारा फैसला होगा मैं मान लूँगा। प्रताप ने मुझे बताया कि बॉस उसके सगे चाचा ही हैं। प्रताप के पिता तो इस दुनिया में नहीं हैं, मगर उसके चाचा ने उसकी फैमिली को सहारा दिया। प्रताप को अपनी कंपनी का मैनेजर बना दिया। उसने बताया कि बॉस की पत्नी की तबीयत पिछले पाँच साल से ख़राब है। बॉस ने हर शहर, हर कंट्री में अपनी पत्नी का इलाज करवा लिया, मगर उनकी पत्नी को ऐसी बीमारी है जिसका इलाज पूरी दुनिया में कहीं भी नहीं है। बॉस अपनी पत्नी से बहुत प्यार करते हैं। वो अपनी पत्नी को तकलीफ़ में नहीं देख सकते। वो एक पढ़े लिखे इंसान हैं, इसलिए जादू टोना, तांत्रिक ऐसे लोगों की बात पर यकीन नहीं करते। मगर कहते हैं ना कि इंसान जब हद से ज़्यादा मजबूर हो जाता है तो गलत कदम उठाने का फैसला कर लेता है। ऐसा ही कुछ उसके चाचा ने भी किया था। किसी ने उसको तांत्रिक बाबा के बारे में बताया था। वो उनके पास जाना तो नहीं चाहते थे, मगर अपनी पत्नी को बचाने के खातिर तांत्रिक बाबा के पास चले गए थे। तांत्रिक बाबा ने उन्हें बताया था कि तुम्हें पूरे एक महीने तक किसी पंद्रह या सोलह साल की लड़की को हर रात लाल जोड़ा पहनाकर उसको दुल्हन की तरह तैयार करके उसके साथ रात गुजारनी है। ऐसा करने से तुम्हारी पत्नी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तुम्हारी पत्नी का इलाज यही है। बॉस ने कभी अपनी पत्नी के साथ बेवफाई नहीं की थी और वो किसी दूसरी औरत की तरफ नज़र उठाकर भी नहीं देखना चाहते थे। तुमने उनकी तारीफ़ के चर्चे बिल्कुल ठीक सुने, मगर वो तो गलत काम करने पर मजबूर हैं। मेरे चाचा एक शरीफ इंसान हैं, वो किसी की बेटी को किडनैप भी नहीं कर सकते और किसी ऐसी किसी लड़की को भी अपने पास उठाकर नहीं ला सकते थे। उन्हें जब दीन दयाल की बेटी के बारे में पता चला कि वो अपने पिता की जगह यहाँ पर नौकरी करने आने लगी है और सोलह साल की जवान लड़की है, तो उनको जिस लड़की की तलाश थी वह उन्हें गौरी के रूप में मिल गई। बॉस ने कई साल पहले दीनदयाल को कर्ज दिया था, जिसको उन्होंने वापस उसे कभी मांगा ही नहीं था, मगर अब वो उनकी बेटी को इस्तेमाल करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने उसे ब्लैकमेल किया ताकि वो उनका कहना मानने पर मजबूर हो जाए। और उसे ये भी बता दिया गया था कि अगर तुमने किसी को ये सब बताने की कोशिश की तो तुम्हारे पिता को मार दिया जाएगा। बस ये सब कुछ बहुत बड़ी मजबूरी की वजह से वो कर रहे हैं। अगर तुम्हें यकीन नहीं आता तो मैं तुम्हें अपनी चाची से मिलवाने के लिए लेकर चलता हूँ। तुम उनकी हालत देखोगी तो तुम्हारी आंखों में आंसू आ जाएंगे। प्रताप की बात पर मुझे यकीन तो आ गया था, मगर मैंने प्रताप को समझाने की कोशिश की कि वो बाबा तुम लोगों को पागल बना रहा है। ज़िंदगी और मौत तो भगवान के हाथ में है। आम इंसान भगवान के आगे हाथ फैलाने के बजाय इंसान की बातों में आकर गलत काम करने पर मजबूर हो जाते हैं, लेकिन ऊपर वाले पर कभी भरोसा नहीं करते। अगर तुम्हारी चाची के भाग्य में मौत लिखी हुई है तो उन्हें मिलकर ही रहेगी, और अगर उनके भाग्य में ज़िंदगी लिखी हुई है तो वो किसी भी हाल में बच जाएगी। बॉस ने उस बाबा की बातों में आकर एक लड़की की ज़िंदगी बर्बाद कर दी। गौरी तो पहले ही एक गरीब पिता की बेटी है। अब तुम खुद बताओ कि उसकी शादी कहीं और कैसे होगी। जितने गलत बॉस हैं उतने ही गलत तुम भी हो प्रताप, क्योंकि तुम दोनों की बराबर की गलती है। पाप में हिस्सा डालने वाला इंसान भी पापी ही कहलाता है। माफ़ करना, मैं तुमसे कोई संबंध नहीं रखना चाहती। ये कहकर मैं अपने काम में बिजी हो गई थी और प्रताप खामोश होकर मेरे कैबिन से निकल गया था। गौरी के साथ अभी भी वही सब कुछ हो रहा था। मैं चाहकर भी गौरी को नहीं बचा सकती थी, क्योंकि मुझे नौकरी बड़ी मुश्किल से मिली थी। मैं अपने घर में दोबारा से परेशानी आते हुए नहीं देख सकती थी, क्योंकि बड़ी मुश्किल से मेरे घर के हालात यहाँ पर नौकरी करने से बदल गए थे। कुछ दिन इसी तरह से गुजर गए। गौरी बेचारी दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही थी। प्रताप से मैंने पूरी तरह से बात करना छोड़ दिया था। वो भी मुझसे कोई बात नहीं करता था। बॉस कभी कभी हम लोगों को मीटिंग के लिए बुलाते तो मैं बॉस को नज़र उठाकर भी नहीं देखती थी, क्योंकि मुझे उस इंसान से नफ़रत होने लगी थी। भले ही वो मजबूरी में गौरी के साथ गलत कर रहे थे, मगर वो गलत कर रहे थे। गलती गलती ही होती है, जानबूझकर की जाए या फिर किसी मजबूरी की वजह से। अब मैंने गौरी से भी बात करना छोड़ दिया था और वो खुद भी मुझसे कोई बात नहीं करती थी। अब मुझसे वो दूर दूर रहती थी और खामोश खामोश रहती थी। कुछ दिन और गुजरे थे कि अचानक ऑफिस में खलबली सी मच गई। पता चला कि बॉस की पत्नी की मौत हो गई है। हमारे ऑफिस का पूरा स्टाफ बॉस के घर उनकी पत्नी के अंतिम संस्कार में गया था, जिसमें मैं भी गई थी। वहाँ पर मैंने बॉस को उनकी पत्नी की अर्थी के आगे बिलख बिलख कर रोते हुए देखा था। वो जो बाबा पर यकीन करके किसी मासूम लड़की के साथ खेल रहे थे, वो बाबा उनकी पत्नी को नहीं बचा पाया। उनकी पत्नी के भाग्य में सिर्फ इतनी ही ज़िंदगी लिखी हुई थी जो कि पूरी हो गई और वो इस दुनिया को छोड़कर चली गई। कई हफ्तों तक बॉस ऑफिस नहीं आए थे। गौरी ने भी ऑफिस आना छोड़ दिया था। अब ना तो उसके पिता आते थे और ना ही गौरी। ऑफिस में अजीब सा माहौल क्रिएट था, एक दिन बॉस ने मुझे अपने कैबिन में बुलाया। मैं जाना तो नहीं चाहती थी, मगर बॉस का कहना मानना मेरे लिए बहुत ज़रूरी था। मैं जैसे ही उनके कैबिन में गई तो ये देखकर हैरान रह गई कि वहाँ पर पहले से ही प्रताप भी मौजूद था। प्रताप बहुत ज़्यादा अफसोस में थे। उनकी आंखों में आंसू साफ नज़र आ रहे थे। वो शर्मिंदा भी लग रहे थे। उन्होंने मुझसे कहा, रश्मि, मैं प्रताप की तरफ से तुमसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ, क्योंकि उसकी कोई गलती नहीं थी। वो मेरे कहने पर ही मेरा साथ दे रहा था, इसलिए उसने मुझे तुम्हारे बारे में सब कुछ बता दिया है और मुझे ये भी पता है कि तुम्हें गौरी के बारे में सब कुछ पता है। वो शर्मिंदा होते हुए कहने लगे कि मेरी पत्नी अब इस दुनिया से जा चुकी है। मैं मानता हूँ कि मैंने गौरी के साथ उस बाबा के कहने में आकर बहुत गलत किया। मेरी वजह से एक लड़की की ज़िंदगी ख़राब हुई और तुम दोनों के बीच भी मेरी वजह से दूरी पैदा हो गई। मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़कर माफ़ी मांगता हूँ, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो और प्रताप को भी माफ़ कर दो और इसे दोबारा से एक्सेप्ट कर लो। मैं तुम्हारी खुद इसके साथ शादी करवाऊंगा। तुम्हारी शादी में जितना पैसा लगेगा वो सारा कुछ खर्च करूंगा। मैंने कहा, सर आपकी गलती बहुत बड़ी थी, मुझे आपकी पत्नी के जाने का बहुत अफसोस है, मगर आपको माफ़ी मुझसे नहीं बल्कि गौरी से मांगनी चाहिए। तो बॉस ने कहा कि मैं गौरी से माफ़ी मांग चुका हूँ, बल्कि मैं उसके पिता के पास अपना रिश्ता लेकर गया था। मैं गौरी से शादी करना चाहता हूँ। मैंने उसकी ज़िंदगी बर्बाद की तो मैं उसको अपने घर की मालकिन बनाना चाहता हूँ। मेरी पत्नी इस दुनिया में नहीं रही, लेकिन उसके साथ मैंने अपनी पत्नी की वजह से गलत किया था। मैं उसे बीच रास्ते में नहीं छोड़ सकता, इसलिए मैं उसके घर जाकर उससे माफ़ी भी मांग चुका हूँ और उसके पिता से उसका हाथ भी मांग लिया है। इसलिए मैं तुमसे कह रहा हूँ कि तुम भी प्रताप को माफ़ कर दो। मैंने प्रताप की तरफ देखा तो उसकी आंखों में शर्मिंदगी थी। मुझे खुशी हुई थी कि बॉस ने बहुत अच्छा कदम उठाया था। इस तरह मेरी शादी प्रताप के साथ हो गई और बॉस की शादी गौरी के साथ हो गई। बॉस ने गौरी के पिता का इलाज भी करवाया, उसके पिता ठीक हो गए और अब मैं कंपनी के मैनेजर की पत्नी बन गई हूँ। मेरे घर के हालात भी बहुत बेहतर हो गए। प्रताप से शादी करने के बाद मेरी ज़िंदगी पूरी तरह से बदल गई, क्योंकि बॉस ने हमारा बहुत साथ दिया। आज मैं गौरी को जब उसके पति के साथ खुश देखती हूँ तो बहुत खुश होती हूँ, क्योंकि बॉस सच में बहुत अच्छे इंसान हैं। मगर मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि ऐसे झूठे लोगों से दूर रहिए जो आपको पाप करने पर मजबूर करते हैं, जैसे बाबा जो आपको गलत सलत तरीके बताते हैं, जिसकी वजह से आप पाप करने पर मजबूर हो जाते हैं। तो इस कहानी के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। यदि आपके पास भी ऐसी कोई प्यारी सी कहानी है या फिर ऐसी कोई कहानी जिससे कोई शिक्षा मिले तो आप हमारे साथ उसको ज़रूर शेयर करें। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और ऐसी ही दिल को छू लेने वाली प्रेरणादायक कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को भी SUBSCRIBE करें। यदि आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो आप हमारे Facebook पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसी ही ज़बरदस्त कहानी या टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना। आपका दिन शुभ व मंगलमय हो।